Everyone, this is Shruti और आप सभी का स्वागत है हमारे कॉमर्स यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं marketing mix के बारे में। जैसा आप लोग जानते हैं कि हमने marketing की सीरीज़ स्टार्ट की हुई है, मैं marketing के सारे topics आप लोगों को प्रोवाइड करा रही हूँ। इससे पहले भी marketing के ऊपर काफ़ी सारी वीडियोस बन चुकी हैं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Playlists चेक कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम जो स्टार्ट करने वाले हैं that is marketing mix. Okay, marketing mix क्या होता है बेसिकली मैं वो इस वीडियो में सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन दूंगी, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना मिक्स जो होते हैं। जैसे marketing mix के अंदर चार तरह के मिक्स हैं, फर्स्ट मिक्स हम फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग ये समझ लीजिए कि marketing mix क्या होता है। देखिएगा, marketing आपको पता है क्या होती है marketing mix. अब मतलब मिक्स क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें होंगी उन्हीं को तो आप मिक्स करेंगे। बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं उनको मिक्स करेंगे तभी तो कोई एक चीज़ बनेगी। तो marketing mix जो है वो चार चीज़ों से बनती है। देखिएगा यहाँ पर मैंने एक डेफिनेशन लिखी हुई है, ये देखिए यहाँ पर कॉम्बिनेशन ऑफ फोर इनपुट्स। चार इनपुट्स होंगे जिनसे marketing mix बनती है। Marketing आप ऑलरेडी जानते हैं, अब ये मिक्स कैसे बना वो मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ। देखिएगा फोर इनपुट्स होते हैं। फोर इनपुट्स क्या क्या होते हैं? The product, price, promotional activities and distribution system. ये चार मेन पॉइंट्स हैं, अभी साथ साथ नोट डाउन करते जाइएगा और समझते भी जाइएगा। तो फोर इनपुट्स से मिलकर हमारा marketing mix बनता है। अब marketing के अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं, लेकिन बेसिकली चार मिक्स होते हैं। अगर आप देखें from the point of view of twelfth class, twelfth class के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों के फोर मिक्स हैं, फोर पीज हैं। ओके, लेकिन अगर आप देखेंगे आपके मास्टर्स के बेसिस पर, mcom के बेसिस पर या बीबी एमबीए जो भी आप कर रहे हैं उसमें आपके ये सेवन पीस हो जाते हैं। तो इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं आपको पूरे सेवन पीस डिस्क्राइब करूंगी। फिलहाल यहाँ पर मैं आप लोगों को चार पीस बता रही हूँ जो marketing का बेस है। ओके, तो marketing mix समझ आया आपको क्या होता है? marketing mix का मतलब यही है कि कुछ सारी चीज़ों को मिलाकर एक मिक्स बना देना marketing का। वो चार चीज़ें क्या हैं? Four inputs are there, product, price, place and promotion. इसको आप प्लेस भी बोल सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को। ओके, यहाँ पर देखिए मैंने एक चार्ट के थ्रू आप लोगों को एक्सप्लेन किया, आप लोग आराम से देख सकते हैं marketing mix. और मैंने यहाँ पर साइड में लिखा फोर पीस ऑफ marketing. अब फोर पीस कौन कौन से हैं? तो फर्स्ट इज प्रोडक्ट, जिसको आप product mix बोल सकते हैं। सेकेंड इज प्राइस, जिसको आप price mix बोल सकते हैं। नेक्स्ट इज प्लेस, यानी कि place mix एंड प्रमोशन, यानी कि promotion mix. अब जो ये चार मिक्स हैं, ये जो चार पीस हैं, इनको बहुत डिटेल में आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि marketing का पूरा सिलेबस जो है, marketing जो टॉपिक है ना, एक वाइड टॉपिक है, वो सारा इन्हीं में ही कवर होगा आपका, ठीक है। तो अब जो मैं इसके आगे आप लोगों को बताऊंगी, हम स्टार्ट करेंगे product mix. तो आपको बेसिक स्ट्रक्चर पता चल गया marketing mix का, चार इनपुट्स होते हैं, ये चारों नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद स्टार्ट करते हैं अपना product mix, ठीक है। हर एक वीडियो में आपको पूरा अच्छे से डिटेल में समझाऊंगी, कोई चीज़ नहीं क्लियर हो रही है तो आप बेझिझक मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर आप लोग मेरी ईमेल आईडी पर मेल करके कोई भी क्वेरी है तो वो पूछ सकते हैं। I will try to solve your queries. Okay, so देख लेते हैं आपकी product mix क्या होता है, ठीक है। product mix क्या होता है, आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। marketing mix और product mix में बहुत लोग कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। आप लोगों को सिर्फ इतना ध्यान रखना है, देखिए कि marketing mix, marketing mix एक वाइड टर्म है, ये मैं शॉर्ट में यहाँ पर आपको बता रही हूँ। marketing mix एक वाइड टर्म है, उसके अंदर के पार्ट्स हैं ये product mix, price mix, place mix और प्रमोशन, ये इसके पार्ट्स हैं। तो अब हम ये फर्स्ट पार्ट पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम ये फर्स्ट पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं। इसके ऊपर ही मैं आपको दो तीन वीडियोस और दूंगी डिटेल में। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना ये first part, that is product mix, ठीक है। product mix क्या है? अब सबसे पहले तो चीज़ आपको ये समझनी है कि प्रोडक्ट क्या होता है। प्रोडक्ट आप लोग सब जानते हैं, प्रोडक्ट एक ऐसी चीज़ होती है जिसको आप छू सकते हैं, जिसको आप कंज्यूम कर सकते हैं, टेंजिबल होती है, ठीक है, जिसे आप देख सकते हैं। तो प्रोडक्ट मतलब जो भी चीज़ आप अपने यूज़ में लेकर आ रहे हैं, एवरीथिंग इज अ प्रोडक्ट. अब मेरे पास यहाँ पर मार्कर्स हैं तो ये भी प्रोडक्ट है, मेरे पास यहाँ पर बुक रखी है, ये भी प्रोडक्ट है, सब कुछ जो मेरे आसपास है सब कुछ प्रोडक्ट है जिन्हें मैं यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। तो that is product. Product mix क्या होता है? अब मिक्स का मतलब फिर से वही चीज़ की product mix का मतलब है जिसके अंदर डिसीजंस लिए जाते हैं रिलेटेड टू प्रोडक्ट, यानी कि product mix वो चीज़ है जिसमें सारे प्रोडक्ट से रिलेटेड डिसीजंस लिए जाएंगे। अब वो डिसीजंस क्या-क्या हो सकते हैं, like quality of product, product की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, प्रोडक्ट दिखने में कैसा होना चाहिए, प्रोडक्ट का डिज़ाइन क्या होना चाहिए, पैकेजिंग कैसी होनी चाहिए, लेबलिंग क्या-क्या करनी है, प्रोडक्ट के फीचर्स क्या-क्या होने चाहिए, प्रोडक्ट के बेनिफिट्स क्या हैं, प्रोडक्ट का शेप क्या लिया जाए, किस तरीके से प्रोडक्ट बनाया जाए, सब कुछ ओवरऑल जो भी आपका प्रोडक्ट से रिलेटेड होता है that comes under product mix. Okay, तो यहाँ पर जितने भी डिसीजंस लिए जाते हैं प्रोडक्ट से रिलेटेड वो आते हैं आपके product mix के अंदर। अब यहाँ पर एक लाइन लिखी है, number of products and items a particular producer offers to a market. इसका क्या मतलब है? प्रोडक्ट के मिक्स के अंदर सिर्फ यही नहीं है कि प्रोडक्ट कैसे डिसाइड किया जाए, कैसे बनाया जाए, वही चीज़ें आएंगी, बल्कि ये भी चीज़ें आती हैं। मान लीजिए कोई फॉर एग्जांपल कोई एक छोटा सा बिजनेसमैन है या मैन्युफैक्चरर ले लीजिए आप, वो एक बहुत ही स्टार्टिंग लेवल से स्टार्ट करता है। जस्ट मान लीजिए आज ही वो इस मैन्युफैक्चरिंग लाइन में आया है, तो वो क्या एकदम से ही पचास तरह के प्रोडक्ट्स बना देगा? बिल्कुल भी नहीं बना पाएगा। पहले वो एक प्रोडक्ट से स्टार्ट करेगा, फिर एक प्रोडक्ट जब उसका धीरे धीरे चलने लगेगा तो वो आगे अपनी वेराइटीज़ और ज़्यादा बढ़ाता जाएगा। तो वो चीज़ भी इसके अंदर आती है product mix के अंदर, मतलब स्पेशलाइजेशन होती रहेगी, स्पेसिफिकेशंस होती रहेंगी और आपकी वेराइटीज़ आती रहेंगी, डाइवर्सिटीज़ होती रहेंगी। क्लियर? तो वो भी आपका आता है product mix के अंदर। तो ये है ओवरऑल आपका product mix. अब product mix के अंदर तीन मेन चीज़ें हैं, दैट इज ब्रांडिंग, पैकेजिंग और लेबलिंग। ठीक है, ये तीन चीज़ हैं, इन तीन के ऊपर बनेगी डिटेल में वीडियो। अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को समझाती हूँ तो आई डोंट थिंक कि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी फिर, ठीक है। तो मैंने इन तीनों पर अलग अलग वीडियोस आप लोगों को देनी है ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। तो मैं ब्रीफ में आपको बता देती हूँ होता क्या है, ब्रांडिंग क्या होती है। अब आप लोग शॉप पर जाते हैं ब्रांडेड क्लोथ्स खरीदने, ठीक है, लिवाइस की अपने जीन्स खरीदी, नाइक के शूज़ खरीदे, इस तरीके से। तो ये क्या है, ब्रांड है, ठीक है, ब्रांड होता है। तो ब्रांड का जो प्रोसेस है दैट इज ब्रांडिंग, मतलब ब्रांड नेम हो गया ना, मतलब नाम चलता है उनका। कोई भी चीज़ को एक स्पेशल नाम दे देना that is known as branding, जो कि मैं आप लोगों को ऑलरेडी फीचर्स में बता चुकी थी। तो वही चीज़ है यहाँ पर ब्रांडिंग कि ब्रांड होना चाहिए। अब इसके ऊपर बहुत सारा डिटेल में जो भी चीज़ें मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूंगी। उसके बाद आता है आपका पैकेजिंग। पैकेजिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक प्रोडक्ट के लिए। अगर पैकेजिंग नहीं होगी प्रोडक्ट पे तो क्या प्रोडक्ट सेफ होगा? अगर आप यहाँ से ये मार्कर लेकर जा रहे हैं मेरे पास से खरीद कर और आपको मैं इसका ढक्कन ना दूं, ऐसे दे दूं और ये गिर गया तो क्या होगा? प्रोडक्ट बचेगा आपका? नहीं बचेगा। तो ये इसकी सेफ्टी के लिए लगाया गया है कैप इसके ऊपर, तो ये भी एक तरह का पैकेजिंग हो गया इसके लिए। उसके बाद आता है आपका लेबलिंग। लेबलिंग में आता है जो सारी चीज़ें लिखी होती है। For example I don't think कि आप लोगों को दिखेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मार्कर है, देखिए अगर आपको क्लियर है तो इस मार्कर के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। These all are known as labelling. जो भी डिस्क्रिप्शन दिया होता है किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर, ठीक है, वो होता है आपका लेबलिंग। सारी चीज़ें बताई होती हैं, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं, क्या इसके हार्मफुल इफेक्ट्स हैं, क्या वार्निंग सिग्नल्स हैं, सब कुछ उसके ऊपर लिखा हुआ होता है। तो ये तो मैंने आपको इन तीनों के मीनिंग बता दी। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं लेकर आऊँगी आप लोगों के लिए इनको डिटेल में। पढ़ेगा अच्छे से इनको पढ़ लीजिएगा क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आते हैं आपके 12th के बोर्ड के एग्जाम्स में भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी, ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा marketing mix क्या होता है। marketing mix के चार टाइप्स होते हैं, उसका फर्स्ट टाइप मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। अब आगे ही अपनी marketing के सीरीज़ को कंटिन्यू करते रहेंगे। जो भी आप लोगों के डाउट्स हैं मुझसे पूछते रहिएगा कमेंट सेक्शन में। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अगर आप लोगों को पसंद आती है तो। Thank you.